हम हम लोग लास्ट क्लास में culpable homicide amounting to murder और culpable homicide not amounting to murder पे काफ़ी अच्छा से चर्चा कर चुके थे, उसको ख़त्म कर दिए थे टॉपिक। साथ में हम लोग ये देखे थे, मैं सेक्शन 303 में मैंडेटरी डेथ पनिशमेंट का सेक्शन था, ठीक है, कि मैंडेटरी डेथ पनिशमेंट दिया जाएगा। केस लॉ देखे थे और उस केस लॉ के अंदर इस सेक्शन को अनकॉन्स्टिट्यूशनल हेल्ड कर दिया था। दो केसेस हम लोग देखे थे इसके रिलेटेड, ठीक। जो पहला केस हम लोग देखे थे वो कौन सा था? दोनों केस में पहला केस कौन सा था? रंजीत सिंह का केस था, Ranjit Singh versus Union Territory of Chandigarh 1982, जिसमें ए, इसको कॉन्स्टिट्यूशनल हेल्ड किया गया था। फिर उसके बाद तुम्हारा just next year Mitthu Singh versus State of Punjab case हुआ था 1983 में, जिसमें डी वाई चंद्रचूड़ जो थे पाँच कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठाए थे इस मैटर पे, और इस सेक्शन को कहा गया था कि ये ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल सेक्शन है। लेकिन साथ ही ये कहा था कि मैंडेटरी डेथ पनिशमेंट का प्रोविज़न अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। S C S T act, ठीक है, N D P S act, ये सब एक्ट में वो वैलिड मनाया गया था, माना गया था। लेकिन फॉर सेक्शन 303 ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल हेल्ड कर दिया गया था। आज जो हम लोग देखने वाले हैं वो है culpable homicide causing the death of the person other than the person whose death was intended, ठीक है। कह रहा है कि कल्पेबल होमिसाइड हो रहा है, ठीक है। क्यों कल्पेबल होमिसाइड हो रहा है? क्योंकि मैं एक्स के किसी एक्ट के कारण किसी पर्सन का डेथ हो गया है, लेकिन जिस पर्सन को वो मारना चाह रहा था उस पर्सन का डेथ नहीं हुआ है, उसके जगह किसी और पर्सन का डेथ हो गया है, तब उसका लायबिलिटी क्या होगा, ठीक है। हम जिस पर्सन को, मिस्टर एक्स जिस पर्सन को मारना चाह रहा था, अगर वो नहीं मरता है, उसके जगह कोई और मर जाता है, तब जिस पर्सन के एक्ट के कारण किसी का डेथ हुआ उसका लायबिलिटी क्या होगा। कहता है इफ अ पर्सन, ठीक, if a person by doing anything which he intend और नोस, इंटेंशन भी है या नॉलेज है, दोनों में से कोई भी है, to to be likely to cause death, commits culpable homicide by causing the death of any person whose death he neither intended nor know himself that likely to cause.
The culpable homicide commit by the offender is the description which would be have been if he had caused death of the person whose death was intended and knew himself that likely to cause. कह रहा है कि अगर हम नॉलेज है और इंटेंशन है और मेरे किसी एक्ट के कारण किसी पर्सन का डेथ हो जा रहा है जिसको कि मेरा कोई इंटेंशन नहीं है मारने का, तो हम वैसे ही लाइबल होंगे जैसे कि अगर वो पर्सन मर जाता जिसका हमको इंटेंशन था मारने का, तो वो पर्सन मरता, तो मेरा जो लाइबिलिटी होता वही लाइबिलिटी उसमें भी हो जाएगा, कोई एग्जेम्पशन नहीं दिया। ठीक है, इस मैटर पे जो पहला केस था तुम्हारे पास वो था तुम्हारे पास state of Maharashtra, state of Maharashtra versus Kashirao. ठीक, ये केस है तुम्हारे पास 2003 का। ये केस क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि इस केस में कहा सुप्रीम कोर्ट ने ये एक जजमेंट देते हुए कहा कि if the killing take place in the course of doing an act which a person intend or know likely to be caused death, or it ought to be treated the real in- intention of kill of the killer had been actually carried out, he will be liable accordingly. कह रहा है कि हम जब इस किसी ऐसे पर्सन का डेथ काउज कर रहे हैं, ठीक, जिस पर्सन को मेरे मारने का कोई इंटेंशन नहीं है, ना ही नॉलेज है, लेकिन मेरे कारण डेथ तो हो रहा है ना मेरे किसी एक्ट के कारण, तो हम वैसे ही लाइबल हो जाएँगे जैसे कि आ, उस पर्सन को मारने के लिए हम लाइबल होते हैं जिसको मारने का मेरे पास इंटेंशन है या नॉलेज है। ठीक है, ये केस हेल्ड किया था, ये केस पूछा हुआ था इसलिए हम बता दिए। एक और केस है इस पे इम्पोर्टेंट, वो है तुम्हारा शंकर लाल कचरा भाई। शंकर लाल कचरा भाई versus state of Gujarat, ठीक, ये केस है तुम्हारा 1965 का। इस केस में एक आदमी दूसरे आदमी को मारने के इंटेंशन से गया, ठीक, लेकिन जिसको वो मारना चाहे था उसका आइडेंटिटी वो नहीं रिवील कर पाया और उस किसी और पर्सन को समझा कि वही आदमी है, और वो आइडेंटिटी ना क्लियर होने के कारण किसी और को मार के आ गया, ठीक है। तो कहा कोर्ट ये हेल्ड किया कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप जिसको मारना चाहते थे या नहीं मारना चाहते थे, अगर आदमी मरा है तो आप वैसे ही लायबल होगा जैसे आप अगर जिसको चाहते थे मारना, ठीक है, तो वो मर जाता तो आपका लाइबिलिटी क्या होता, तो वैसे ही आप भी लायबल हो जाएँगे। मर जाता तो क्या लाइबिलिटी होता है, या तो culpable homicide amounting to murder होता या culpable homicide not amounting to murder होता, उसका सारा इंग्रेडिएंट सब मैच करेंगे और आप जिसमें लाइबल होंगे, अगर मान लो कल्पेबल होमोसाइड 304 के लिए सपोज that liable हो रहा है तो उसको लिखेगा 304 रेड विथ 301, ठीक है, ऐसे लिख देता है, ठीक है। इसको ऐसे समझो, अगर एक आदमी जो है वो मिस्टर ए है, सर से ही परेशान है, मान लो ये है मिस्टर ए, ठीक, मिस्टर ए जो है वो धक्का देता है मिस्टर बी को, ऐसा धक्का दे रहा है कि छत से गिर के मर जाए, लेकिन इसी दौरान क्या होता है कि सी बीच में आ जाता है और बी को धक्का देने के जगह सी को धक्का दिला जाता है। ए तो चाहता था मारना बी को, लेकिन मर कौन गया, मिस्टर सी मर गया, ठीक है। इसका ना इंटेंशन था इसको मारने का, लेकिन इसके एक्ट के कारण तो ये मर गया ना। तो उसके बाद हम लोग देखेंगे कि जिस तरह से धक्का दिया है वो culpable homicide amounting to murder में आ रहा है कि culpable homicide not amounting to murder में आ रहा है, और उसी तरह इसको लायबल ठहराएँगे, ठीक है। इसी तरह एक और केस हुआ था, मिस्टर ए जो है वो चाहता था मिस्टर बी को मारना जो कि उसके वाइफ थी, ठीक है। ये इसको अ, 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 सेब में, ठीक है, पॉइजन मिला के दे देता है, सेब में पॉइजन मिला के दे दिया, खाना चाहिए था इसको, इसने सेब रख दिया और सेब को इसके बच्चे आके खा गए, ठीक है। ना ही इसका इंटेंशन था अपने बच्चों को मारने का, ना ही इसका कोई मोटिव था, ठीक है, ना ही इसका नॉलेज था कि मेरा बच्चा मर जाएगा, लेकिन जब बच्चा मर गया तो ये वैसे ही लायबल हो गया जैसे कि वो अपनी वाइफ को मारता तो लायबल होता। सेक्शन 301 को हम लोग जानते हैं दूसरे नाम से ट्रांसफर ऑफ मैलिस, ठीक है, ट्रांसफर ऑफ मैलिस या फिर ट्रांसमाइग्रेशन।
ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ मैलिस दोनों नाम से जानते हैं, ठीक है। इस सेक्शन को हम लोग दो नाम से जानते हैं, या तो ट्रांसफर ऑफ मैलिस, दूर भावना किसी और पे ट्रांसफर हो गया, या ट्रांसमाइग्रेशन हो गया मेरे इल विल का, मेरे मैलिस का। इस सेक्शन में लाइबल होने के लिए पहला कंडीशन ये है कि मेरा इंटेंशन होना चाहिए किसी को डेथ काउज करने के लिए, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ इंटेंशन ही सफिशिएंट है, ठीक है। इंटेंशन जो है वही सफिशिएंट है, हमको इससे मतलब नहीं है कि विक्टिम कौन हुआ, ठीक है। हम क्रिमिनल लाइबिलिटीज जब भी तय करते हैं तो हम बहुत बार बताए हैं कि हम किस मेथड से जो मीन्स अडॉप्ट किए उस क्राइम को कमिट करने के लिए वो रेलिवेंट होता है, ना कि उसका एंड रिजल्ट रेलिवेंट होता है, ठीक है। तो उसी तरह इसमें भी कह सकते हैं कि कौन आदमी मरा हुआ इरेलीवेंट है, ठीक है, कैसे मारे वो रिलेवेंट देखा जाएगा। केस था तुम्हारा एक और बल्लन, ठीक है, ये बहुत मोटा हो गया, नहीं, केस है तुम्हारा Ballan, B A double L A N, Ballan versus state of UP के, ये तुम्हारा है 1955 का केस है। इस केस में क्या हुआ था कि एक बल्लन नाम का डकैत था जिसको कि एलिस्ट किया गया था, पकड़ा जाना था, था मतलब पुलिस लोग उसको ट्राई कर रहा था पकड़ने के लिए। वो तीन घर में डकैती करके भागा था और पुलिस लोग उसको पकड़ने का कोशिश कर रहा था। वो धान का जो होता है ना, धान वाला चीज, उसके पीछे छिपी। पुलिस लोग बोला कि बाहर आओ, वो बाहर आने के बजा बजाय गोली चलाया। सब इंस्पेक्टर राम मूर्ति सिंह था, उस पर वो गोली चला दिया। जब गोली चलाया तो गोली चलाते हुए सब इंस्पेक्टर राम राम मूर्ति सिंह जो था वो देख लिया और वो झुक गया। झुक गया तो उसके जगह दूसरे इंस्पेक्टर को गोली लग गया, ठीक है, और कांस्टेबल को गोली लग गया, constable on the spot death कर गया। बल्लन सिंह को इस सेक्शन के अंडर लायबल ठहराया गया। बल्लन सिंह ये प्ली लिया कि हम उसको नहीं मारना चाहते थे, हम सब इंस्पेक्टर पे गोली चलाए थे, लेकिन कोई और ही मर गया। कोर्ट ये हेल्प किया कि कोई और मर गया उससे मतलब क्या है, ठीक है, तुम्हारा इंटेंशन था, नॉलेज था, तो तुम सेक्शन 301 में पनिशमेंट हो, 301 में मर्डर के लिए पनिशमेंट है, सेक्शन 30 का पनिशमेंट है सेक्शन 301 में।
ठीक है, मतलब उल्टा बोल दिया हम, सेक्शन 302 मर्डर के लिए लाइबल हुआ। सेक्शन क्या है ये 302 रेड विथ सेक्शन 301, ठीक है, इसमें इसको पनिशमेंट मिला। अगला जो बात बोलता है वो doctrine of transfer of malice कहता है कि ये अप्लाई होगा ऐसे केस में भी, ठीक है, कि आ, अगर हम किसी और को हम गोली मारना चाह रहे थे, ठीक है, किसी और को गोली मारना चाह रहे थे और वो गोली किसी और को लग गया, तो हम doctrine of transfer of malice को वहाँ पर भी एप्लीकेबल बनाएँगे। केस था तुम्हारा इस पे ज्ञान, G Y A N E N D R A, ठीक है, Gyanendra Kumar versus state of UP, ठीक है, स्टेट ऑफ यूपी। इस केस में देखो क्या हुआ था। इस केस में आ, फादर अंकल जो था वो स्कूल के कमेटी में मीटिंग कर रहा था। वहाँ पर उस पर किसी ने एलिगेशन लगाया कि तुम फादर, किसी का फादर था वो, तो तुम ही दोनों मिलके परिवारवाद चलाते हो, मोनोपोली चलाते हो, ठीक है। ये बात का उस पर एलिगेशन लगाया कि तुम ही दोनों जो चाहते हो वही होता है पूरा स्कूल में। ये बात उस दोनों के, वो जो आदमी था उसके बेटा को पता चला। वो गया घर, बंदूक लेके आया, ठीक है। जब गन लेके आया तो उस टाइम तक मीटिंग खत, खत्म हो गया था, ठीक। और जो आदमी इल्ज़ाम लगाया था वो किसी और आदमी के साथ खड़ा था कॉरिडोर में। वो आया गन लेके और जो आदमी कॉरिडोर में खड़ा था उस आदमी को कहा कि हटो, हम उसको गोली मारेंगे। उसको कहा कि तुम हट जाओ, तुमको गोली ना लग जाए, तुम भागो वहाँ से। वो भागने लगा। उतना ही में जो लड़का का अंकल था वो बीच में दौड़ा कि गोली ना चला दे, पकड़ने के लिए उसको। अंकल और उसमें थोड़ा सा छीना छपटी हुआ, उसमें गोली चल गया और जो आदमी भाग रहा था ना उसी को गोली लग गया और वो मर गया, ठीक है। गोली जो था वो उसको मर गया, लग गया, ठीक है। तो उसको लाइबल किया गया वैसे ही जैसे कि वो लाइबल होता। उसने कहा कि हाँ, ये जो था वो सडन फाइट में लग गया। जब वो सडन फाइट में गोली लग गया ये शो कर देता तो culpable homicide not amounting to murder में लाइबल होता। कोर्ट ने कहा कि ये कोई सडन फाइट नहीं था और तुम मर्डर के लिए लाइबल हो, मर्डर के लिए लाइबल हो और ये ट्रांसफर ऑफ मैलिस हुआ है, जो और तुम गोली किसी और को मारने आए थे, लगा किसी और को, तो वहाँ पर ट्रांसफर ऑफ मैलिस भी अप्लाइड होगा। तो वो मर्डर के लिए लाइबल हुआ और सेक्शन 301 भी साथ में रीड किया गया, ठीक। एक बार और देख लो बेयर प्रोविजन क्या कर रहा है। कल्पेबल होमिसाइड, ठीक, कल्प कल्पेबल होमिसाइड, यहाँ कल्पेबल होमिसाइड वर्ड यूज कर रहा है तो यहाँ इंक्लूड कर रहा है culpable homicide amounting to murder as well as culpable homicide not amounting to murder, ठीक है। By causing death, culpable homicide कैसे हो रहा है? किसी के डेथ के कारण, किसी का डेथ होगा तभी कल्पेबल होमिसाइड होगा, हो सकता है वो अमाउंटिंग टू मर्डर हो या नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर होता है। Of a person other than the person whose death was intended, ठीक, जिसको मारना चाहे थे वो नहीं मरा, उसके जगह कोई और ही दूसरा पर्सन मर गया। सेक्शन क्या कर रहा, if a person by doing anything which he intend और know to be likely to cause death committed culpable homicide causing the death of any person whose death is neither intended nor himself is likely to cause. क्या कर रहा है कि मेरे पर्सन के किसी एक्ट के कारण किसी व्यक्ति का मृत्यु हो रहा है जिसका कि डेथ जो है वो ना ही इंटेंशन था उसका मार, उसको मारने का ना ही उसका इंटेंशन था और ना ही उसका नॉलेज था कि वो आदमी मर जाएगा, ठीक है। तो कह रहा ऐसा स्थिति में आप कल्पेबल होमिसाइड कर रहे हैं तो आप जो है इस सेक्शन के अंडर लाइबल हो जाएँगे और आप वैसे ही लाइबल होंगे जैसे कि आप उस व्यक्ति को मारते तो लाइबल होते जिसका आपका इंटेंशन था मारने के लिए, ठीक। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दो कि इंटेंशन था उसका किसी ना किसी को मारने के लिए, लेकिन इंटेंशन जिस आदमी को मारने के लिए था वो आदमी नहीं मरा, उसके जगह कोई और आदमी मर गया, ठीक है, तब जाके इस सेक्शन को अट्रैक्ट करेगा। और मान लो उसका इंटेंशन ही नहीं था किसी को मारने का और वो मर गया, तो वो ना ही 301 में लाइबल होगा, ना थ्री टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन में लाइबल होगा, ना ही 300 में लाइबल होगा। इतना बात समझ में आ रहा। अगला जो सेक्शन है हमारा वो है पनिशमेंट का बात कर रहा है। कह रहा है पनिशमेंट फॉर मर्डर, अगर किसी व्यक्ति ने मर्डर किया है, ठीक है, मर्डर मतलब culpable homicide amounting to murder यहाँ, तो उसके लिए लाइबिलिटी क्या है? कह रहा है whoever commit a murder shall be punishable with death, imprisonment for life और shall also be liable for fine. या तो उसको डेथ पेनल्टी मिलेगा या तो उसको इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ मिलेगा, और हो सकता है इन दोनों में, इन दोनों में से कोई एक ही मिलेगा, साथ में वो चाहे तो फाइन लगा सकता है या नहीं लगा सकता है, ठीक है। डेथ पेनल्टी का बात हो रहा है, ठीक है। जब डेथ पेनल्टी का बात हो रहा है, ठीक, तो पहले ये समझो कि अगर मान लो उसको जज जो है वो कह रहा है कि मैक्सिमम इसमें क्या लगा सकता है कि इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ भी तो दे सकता है, ठीक है। अगर मान लो वो इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ के जगह 10 साल का सजा दे रहा है।
जज जो है वो दस साल का सजा दे रहा है। मैक्सिमम पनिशमेंट थोड़े का, मिनिमम पनिशमेंट थोड़े का है, मैक्सिमम पनिशमेंट बोला है ना, मैक्सिमम डेथ है, उससे कम इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ है। इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ कह रहा है तो हो सकता है कि उसको दस साल का भी सजा दे दे, पाँच साल का भी सजा दे दे। जज जो है अगर इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ से कम सजा दे रहा है तो कोई ना कोई रीजन होगा जज के पास कि आखिर आप क्यों उसको कम सजा दे रहे हैं इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ को। सेक्शन 367 है तुम्हारे पास सीआरपीसी का, 367, उसका सब क्लॉज 5 है, कहता है कि आप इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ से कम सजा दे रहे हैं ना, तो कारण लिखिए अपने जजमेंट में कि आप काहे दे रहे हैं, मनमर्जी नहीं चलेगा, कारण बताइए। सीआरपीसी इतना पे ही चुप नहीं हो गया, ठीक है, साथ में ये भी बोला कि अगर आप डेथ पनिशमेंट दे रहे हैं तो 354 सीआरपीसी का सबसेक्शन 3 है, कहता है कि अगर डेथ पेनल्टी दे रहे हैं तो बताइए क्यों दे रहे हैं आप, कारण लिखिए, ठीक है, आपके नज़र में क्यों क्यों उसको डेथ पेनल्टी मिलना चाहिए, जज को जजमेंट में कारण लिखना पड़ेगा, बताना होगा कि ये rare of the rarest cases है, इसलिए हम उसको दे रहे हैं, ठीक है। डेथ पेनल्टी कब मिलता है? सबसे पहले डेथ पेनल्टी जो है उसको चैलेंज किया गया है, ठीक। पहले ये समझो कि डेथ पेनल्टी को बहुत सारे अदर जो कंट्रीज है उसमें एबॉलिश कर चुका गया है, ठीक है। जैसे कि तुम्हारा सिंगापुर में कोई एक्ट है, सिंगापुर में उसको एबॉलिश कर दिया, सिंगापुर में कोई भी ऑफेंस कर दो उसमें डेथ पेनल्टी नहीं मिलता, ठीक। और भी बहुत सारा स्टेट्स है जहाँ पर भी डेथ पेनल्टी को एबॉलिश कर दिया गया। इंडिया में ये सवाल उठते रहा है कि डेथ पेनल्टी को एबॉलिश कर देना चाहिए, लेकिन अभी तक जो प्रेजेंट सिचुएशन है, बहुत बार ये उठा है, लेकिन अभी का जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें डेथ पेनल्टी ग्रांट किया जाता है, डेथ पेनल्टी को एबॉलिश नहीं किया गया। इसका सबसे बड़ा जो तर्क दिया जाता है वो बोलता है कि जब आप किसी को साइंस इतना डेवलप नहीं किया कि कभी आप मरे हुए व्यक्ति को जिंदा कर सकते हैं, तो आपको जिंदा जिंदा व्यक्ति को मारने का भी कोई राइट नहीं है। कितना भी वो हीनियस क्राइम किया है उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट दीजिए, ठीक है, डेथ पेनल्टी देना कोई नहीं है। बहुत सारा कंट्री इस टाइप के तर्क को माना है और वहाँ पर डेथ पेनल्टी खत्म है, इंडिया में अभी नहीं हुआ। सबसे पहले डेथ पेनल्टी को चैलेंज किया गया जगमोहन, ठीक, जग मोहन जगमोहन सिंह versus state of UP, ठीक, केस है तुम्हारा 1973 का। Jagmohan Singh versus state of UP में कैपिटल पनिशमेंट को चैलेंज किया, इस सेक्शन को, डेथ पेनल्टी को चैलेंज किया गया। कहा कि किसी को डेथ पेनल्टी देना आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 का वायलेशन है। आर्टिकल 14 का वायलेशन क्यों है? क्योंकि ये जो है जज अपना डिस्क्रिशन यूज करता है, ठीक है, जज के ऊपर डिपेंड करता है कि किसी पर्सन को वो कैपिटल पनिशमेंट दे रहा है और किसी पर्सन को इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ दे रहा है। जज के, जज का अपना डिस्क्रिशन यूज कर रहा है और आर्टिकल 14 क्या कहता है, equal equality before the law. तो दोनों एक जगह वो अपना डिस्क्रिशन यूज करके कैपिटल पनिशमेंट दे रहा है, एक जगह अपना डिस्क्रिशन यूज करके इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ दे रहा है। ये तो आर्टिकल 14 का वायलेशन है। आर्टिकल 19 का भी वायलेशन है, ठीक है। फंडामेंटल राइट जो तुमको छह तरह का दिया गया उनका भी वायलेशन है। और कहा कि आर्टिकल 21 का भी वायलेशन है। आर्टिकल 21 क्या कहता है? No person shall be deprived of his life और personal liberty except according procedural establish by the law. इन तीनों आर्टिकल का हवाला देके इसके कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चैलेंज किया गया। कोर्ट कहा कि जब किसी आदमी को डेथ पेनल्टी देता है तो उसके डिस्क्रिप्शन पे नहीं रहता है, जज के डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन पे नहीं होता है कि हम उसको डेथ पेनल्टी दें, इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ। वो पूरा ड्यू प्रोसेस को अपनाता है, उसका तह तक जाता है, उसके बारे में सब चीज़ पता करता है, उसके बाद उसको लग रहा है कि उसको डेथ पेनल्टी मिलना चाहिए तो उसके बाद लेता है, ठीक है। तो वो इक्वालिटी बिफोर ऑफ लॉ का तो कहीं से वायलेशन नहीं है, क्योंकि वो सारा चीज़ को कंसीडर कर करके देता है, ठीक है। दूसरा चीज़ भी यही बोला कि जब हम किसी को डेथ पेनल्टी दे रहे हैं तो ऐसा थोड़े ना है कि हम अपने मन से उठा के किसी को दे दे रहे हैं। हम जो प्रोसीजरल इस्टेब्लिश किया गया है लॉ के थ्रू उसी के हिसाब से दे रहे हैं ना, कि हम पहले एविडेंस वगैरह लेंगे। इंडियन एविडेंस एक्ट में एक प्रोसीजर दिया हुआ है कि कैसे कैसे हमको एविडेंस लेना है, वो सारा प्रोसीजर अपनाएँगे, सी आर पी सी का सारे प्रोसीजर उठाएँगे। तो ये तो हम प्रोसीजर जो इस्टेब्लिश किया गया लॉ को उसको तो पूरा हम देख ही ना है। तो कहाँ आपको लग रहा है कि प्रोसीजर इस्टेब्लिश बाय लॉ को हम फॉलो नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो कहा कि एकदम वैलिड है डेथ पेनल्टी देना।
ठीक है, इस केस में हेल्ड किया गया कि डेथ पेनल्टी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है। केस क्या था तुम्हारा? केस था Jagmohan Singh versus state of UP. दूसरा बार फिर से इस केस को चैलेंज किया गया, ठीक है, डेथ पेनल्टी को फिर से चैलेंज किया गया कि डेथ पेनल्टी देना अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। इस बार केस जो हुआ वो था बच्चन सिंह का, ठीक है, Bachan Singh versus state of Punjab 1980, ठीक है। देखो यहाँ ईयर्स जो है ना बच्चन सिंह के केस का वो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग मिल सकता है, ठीक, क्योंकि ये ईयर जब होता है वो को जब ऑफेंस कमिट किया होगा तो उस टाइम जो केस चला होगा उसमें ईयर हो सकता है दूसरा हो, ये अपील उपील में गया होगा तो अपील के हिसाब से ईयर पड़ जाता है। तो यहाँ ईयर अगर चेंजेस हो, कहीं और लिखवाए हो दूसरा ईयर, तो उसमें मत जाना कि दूसरा दूसरा ईयर है या दूसरा केस है, केस वही है। इस केस में रीअफर्म्ड किया गया ऊपर वाले जजमेंट को, ठीक है, कि नहीं वो जो जजमेंट था वो सही था, और इस केस में स्टैब्लिश किया गया कि जो डेथ पेनल्टी मिलेगा वो रेयर, ठीक है, rarest R A R E S T, rarest of rare, ठीक है, वर्ड क्या है, rarest of rare, rarest of rare case में ही दिया जाएगा डेथ पेनल्टी। और इसमें टेस्ट बताया कि हम कैसे, इसी केस में टेस्ट बताया कि कोई कैसे डिसाइड करेगा कि ये केस जो है वो रेयरेस्ट ऑफ रेयर में आता है कि नहीं आता है। कहा कि पहले ये देखिए कि जो मर्डर किया गया है, डेथ का उसका किया मर्डर, ठीक है, उसमें क्या वो प्रीवियस प्लानिंग किया था मर्डर करने से पहले, और प्रीवियस प्लानिंग करके वो जो मर्डर किया है वो, वो एक्सट्रीम ब्रूटलिटी के साथ किया है क्या, बहुत ज़्यादा ब्रूटलिटी के साथ किया है। अगर ये दोनों बात साबित हो जाता है तो मान लीजिए कि वो रेयरेस्ट ऑफ the rare है, उसमें डेथ पेनल्टी दे दीजिए, ठीक है। उसमें कह रहा है कि अगर मान लो, और क्या बोला कि अगर मान लो कोई आर्म्ड फोर्स का मेंबर है, सेना उन्ना का आदमी है, और वो कहीं ड्यूटी पे गया है और उसके पीछे उसके फैमिली में किसी का मर्डर कर देता है, तब इस अगर उन लोग को इतना नहीं लिबर्टी दिया जाएगा तो उन लोग तो ड्यूटी पे जाने से पहले सौ बार सोचेगा। तो कहा कि उस केस में मान लो कि वो day rare of the rarest case है और उन लोग को डेथ पनिशमेंट दे दो जो ऐसा किया, ठीक है। और भी बहुत सारा चीज़ किया। आ, अगर मान लो आ, इसमें इसमें और भी दो तीन चीज़ जजमेंट दिया था, ठीक है, लेकिन ई भी केस जो था वो रेयर ऑफ the rarest का हवाला देके निकल गया था, पूरा अच्छा से क्लियर नहीं किया था कि आखिर रेयर ऑफ the rarest होता क्या है। फिर आया तुम्हारा माछी सिंह का केस, ठीक है, बच्चन सिंह और माछी सिंह एक तरह से कनेक्टेड ही हैं, ठीक है।
Machhi Singh, Machhi Singh versus state of state of Punjab, ये केस है तुम्हारा 1983 का। इस केस में बहुत डिटेल में बताया गया कि आखिर हम कब कहेंगे कि कौन case rare of the rarest है और कौन case rare of the rarest नहीं है। बातों का ध्यान रखेंगे, ठीक है। कैपिटल पनिशमेंट जब दे रहे हैं तो आखिर वो कौन-कौन सा बात है जिसका हम ध्यान रखेंगे। पहला कहा कि, कि manner of commission of murder. First बात क्या वाला कि मैनर क्या है, किस वे में मारा गया, ठीक है। कह रहा है कि अगर मान लो हो सकता है कि आदमी जो है ऐसा मारा है कि उसका घर पूरा जला दिया है और जिंदा आदमी को अंदर जलने के लिए छोड़ दिया, ठीक है। आदमी घर के अंदर है, घरे पूरा जला दिया, जिंदा आदमी घर में तड़प तड़प के मारा, कहा कि वो rare of the rarest case है, ठीक है। उसी तरह कहा कि अ, अगर किसी टाइप का इनह्यूमन टॉर्चर करके क्रुएल्टी के साथ मारा है उसको, उसका अ, मारने से पहले हाथ काटा, पैर काटा, उसके बाद मार दिया, आँख निकाल दिया जिंदा में, उसके बाद मारा है। इस टाइप से एकदम इनह्यूमन तरीके से मार रहा है, ब्रूटली मार रहा है, ठीक है, तो वो rare of the rarest case है। कहता है कि विक्टिम का बॉडी को मारा, ठीक है, अब मारने के बाद उसका बॉडी का पार्ट पार्ट टुकड़ा टुकड़ा कर दिया, ठीक है, कट कट कर दिया, तब तो ये rare of the rarest case है। तो सबसे पहला चीज रेयर ऑफ the rarest है कि नहीं क्या देखता है कि किस तरीके से उसको मारा है, उस पर डिपेंड करता है कि वो rare of the rarest case नहीं है, ठीक है, है कि नहीं। दूसरा कह रहा है कि मोटिव क्या था मर्डर करने का, ठीक है। दूसरा बात क्या कह रहा है कि आखिर किस कारण से वो मार रहा है, ठीक है। कहता है कि अगर मान लो वो असैसिनेशन है, ठीक है, असैसिनेशन जो है, असैसिनेशन क्या होता है पता है ना? एसेसिन, एसेसिन होता है वो जो पैसा लेके किसी को मारता है। हसासिन वर्ड होता है, हसासिन, हसासिन वर्ड से एसेसिन, एसेसिन बना है वर्ड, ठीक है। हसासिन वर्ड पुराने टाइम में वो आदमी होते थे जो पैसा वैसा लेके अ, कि राजा के लिए किसी आदमी को मारते थे, उसी वर्ड से बना है असासिन, ठीक है। असासिन वर्ड वो होता है कॉन्ट्रैक्ट किलर, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट किलर वर्ड कहना श- अ, सही नहीं है, असासिन ही बोला जाता है, निंजा असासिन, ठीक है। तो वो कहता है कि कमिट क्या क्या है कि वो असैसिन है और सिर्फ पैसा के लिए मार दिया किसी को, पैसा के लिए मार दिया, बहुत खराब काम किया है, rare of the rarest case में डाल दो। कोल्ड ब्लडेड मर्डर किया है, ठीक है, कोल्ड ब्लडेड मर्डर किया है इसलिए ताकि उसको प्रॉपर्टी मिल जाए किसी टाइप का, rare of the rarest cases, ठीक है।
अपने मदरलैंड को बिट्रेयल कर रहा है, ठीक है, मर्डर करते टाइम, ठीक है, मतलब देश देशद्रोह का काम कर रहा है और उस दौरान मर्डर कर दिया, रेयर ऑफ the rarest में डाल दो। तो दूस हम लोग क्या क्या देखें कि रेयर ऑफ the कि जब वो मर्डर कर रहा है तो वो एंटी सोशल एंटी सोशल और सोशली एबहोरेंट नेचर का क्राइम कर रहा है, ठीक है, मतलब एंटी सोशल काम कर रहा है। कोई मान लो दलित समाज से है, ठीक है, और दलित समाज से है और मान लो कि मंदिर उंदिर में ही गया, ठीक है, तो मंदिर में कैसे घुस गया उसके लिए उसको मार दिया, घोड़ा पे कैसे चढ़ गया तुम शादी करते टाइम इसलिए उसको मार दिया। कहा ये सब तो rare of the rarest cases है, ठीक है, एंटी सोशल काम कर रहा हो। क्या दलित घोड़ा पे चढ़ गया खाली इसी बात से दलित को मार दे रहा है, तो उस तो कहा कि ये तो rare of the rarest cases में फॉल कर रहा है, ठीक है। बिहार का यही एक केस है, उसमें जो दलित समाज का व्यक्ति था वो घोड़ा पे चढ़ा था, शादी में बारात जा रहा था तो घोड़ा पे चढ़ा था, घोड़ा पे चढ़ा उसको मार दिया किसी बात से कि तुम घोड़ा पे चढ़ के जाओगे शादी में दलित होके, ठीक है, तो इसलिए उसको मार डाला। कहा कि rare of the rarest case है, केस के कैटेगरी में फॉल कर जाएगा, ठीक है। लास्ट जो तुम और क्या बोल रहा है कि हम कैसे देखेंगे, मैग्नीट्यूड ऑफ क्राइम देखेंगे, ठीक है, मतलब किस टाइप से ये किया गया है। मैग्नीट्यूड ऑफ क्राइम मतलब कि ए, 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 अगर मान लो कि एक ही फैमिली के पांच आदमी को मार दिया तो ये rare of the rarest case है, ठीक है। एक ही फैमिली में तीन लड़की थी, तीनों को मार दिया, ये सब जो है मैग्नीट्यूड इस सब का है बहुत हाई है, तो इस सब केस को कहेंगे कि rare of the rarest case है, इसमें डाल दो, डेथ पेनल्टी दे सकते हो। हम लोग जब देख रहे हैं rare of the rarest case है तो उसमें विक्टिम पर्सनालिटी देख रहे हैं मर्डरर का, ठीक है, पर्सनालिटी ऑफ विक्टिम, ठीक है, personality of victim of murder, किस आदमी का मर्डर कर रहा है वो भी हम लोग देख के कहेंगे। अगर मान लो बेचारा इनोसेंट चाइल्ड है, कुछ नहीं किया वो, और उसमें उसको मार दिया, कहा rare of the rarest case है, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि ए, एक बेचारी हेल्पलेस वीमेन थी, उसको मार दिया, हेल्पलेस वीमेन थी, ए, एकदम ए, मर, एकदम बीमार हालत में थी, उसको मार दिया, ये भी rare of the rarest case है, ठीक है। किसी का उसके बाद अगला जो है वो कह रहा है कि सपोज that कह रहा है कि पोजीशन ऑफ the victim क्या है, मतलब वो मान लो कुछ कोई एक ऐसा आदमी मार रहा है जिस पे वो ट्रस्ट करता था, बाप अपने बेटी को मार दिया, ठीक है, तो इस टाइप को वो तो ट्रस्ट कर रहा है ना, बेटी अपने बाप पे ट्रस्ट है, वो ऐसा काम किया कि सोसाइटी में बाप बेटी का रिलेशन ही खराब हो जाए, ट्रस्ट ही पे सब सब के निगाह से देखने लगे, कहा कि rare of the rarest case में डाल दो, ठीक है। उसके बाद वैसे पब्लिक फिगर को मान मार दे रहा है जो पब्लिक में बहुत फेमस है, ठीक है। कोई ऐसा आदमी है जो पब्लिक में बहुत फेमस है और उसको मार दिया। महात्मा गांधी को मार दिया। महात्मा गांधी क्या थे, फादर ऑफ the nation का दर्जा मिलता था उनको, उसको मार दिया नाथूराम गोडसे। Rare of the rarest cases में कहा उसको डेथ पेनल्टी मिला। हालाँकि ये सब चीज होने से पहले का बात है। उसी तरह राजीव गांधी जो थे वो एक पब्लिक फिगर थे, राजीव गांधी जो थे पब्लिक फिगर थे, इंदिरा गांधी जो थे। तो हम जो बोल रहे थे वो बोल रहे थे कि राजीव गांधी पब्लिक फिगर है, ठीक है, इंदिरा गांधी पब्लिक फिगर था, इन लोग को मार दिया गया, तो इन लोग को जब मारा गया उसको rare of the rarest category में फॉल किया गया, ठीक है। इस टाइप का और, और ऑनर, ऑनर किलिंग समझ में आता क्या होता है? ऑनर किलिंग समझ में आता क्या होता है? अगर एक आदमी, एक कास्ट का आदमी दूसरे कास्ट के आदमी से शादी कर लिया, ठीक है, एक सुपीरियर कास्ट का है वो इंफीरियर कास्ट से शादी कर लिया, तो वो सोचता है कि मेरा जात बदनाम हो जाएगा, ये बदनाम हो जाएगा, उसके कारण से उसको मार देता है। इस टाइप के मर्डर को कहा गया कि वो rare of the rare case है। खाप पंचायत होता है हरियाणा साइड, ठीक है, खाप पंचायत जो था वो नहीं, तो वो इंटर कास्ट मैरिज में जैसे खाप पंचायत जितना लोग को मरवाया था ना कि इंटर कास्ट मैरिज कर रहा है, तो जो भी इस टाइप का अगर होता है इंटर कास्ट मैरिज में तो उसको कहेगा rare of the rare category में ला देता है, ठीक है।